Hello my dear friends, Nandini study point में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है उसमें मैं ये बताऊंगी तो पाँच साल से बड़े बच्चे होते हैं, जो बच्चे पाँच साल की एज पार करके छः साल में होते हैं, उनमें एक बिहेवियर प्रॉब्लम देखी जाती है, जो कि कुछ बच्चे मिट्टी खाने लगते हैं, कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा सोने लगते हैं। तो ऐसे सारे जो प्रॉब्लम्स होते हैं उन्हें हम बिहेवियर प्रॉब्लम के अंदर रखते हैं। उसमें ही एक टर्म है Enuresis. Enuresis का मतलब क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, इनको ट्रीट कैसे किया जाता है और इसमें बेबी के अंदर प्रॉब्लम क्या देखी जाती है, तो ये सारी चीज़ मैं बताने वाली हूँ। उसके पहले मैं यही कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जितनी भी आगे सारी नोटिफिकेशन आएंगी वो आप तक पहुँचेंगी और आप मेरी वीडियो को वॉच कर पाओगे। कोई भी जो इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है, खासकर पेरेंट्स को हेल्प हो पाएगा, क्योंकि पाँच साल के बच्चों के लिए है तो पेरेंट्स को हेल्प मिलेगा इसके लिए। और मुझे इसलिए भी लगा कि ये इंपॉर्टेंट है बताने के लिए, क्योंकि बहुत से लोग नहीं जानते कि अगर बच्चे में ऐसी बिहेवियर प्रॉब्लम है तो उसको हम कैसे ट्रीट करें या इसके लिए हम क्या करें। तो ऐसे में क्या होता है कि बच्चा मार खाता है, कहीं ना कहीं एक तरीके से मुझे लगा एक्सप्लेन कर देना चाहिए ताकि इसमें पेरेंट्स को ये अवेयरनेस हो सके कि उनके बच्चे के अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो फ्रेंड्स, ये जो Enuresis है, ये जो टर्म है, इसका क्या मतलब होता है? पाँच साल से बड़े ऐसे बच्चे जो यूरिन पे उनका अपना कंट्रोल नहीं होता, वो कहीं भी किसी भी वक्त यूरिन का प्रेशर उनको होता है और वो यूरिनेशन कर देते हैं, यानी कि बेड वेट कर देते हैं। तो ऐसा जो कंडीशन है, ज़्यादातर अगर देखा जाए तो पाँच साल से बड़े बच्चे जो होते हैं वो बात भी कर लेते हैं, घूम फिर भी लेते हैं, समझ जाते हैं, सेल्फ ईटिंग भी कर लेते हैं। पर जहाँ बात आती है यूरिन करने की तो वो किसी से नहीं बोलते, उनको खुद पता नहीं चलता और ना चाहते हुए भी वो यूरिन कर देते हैं, यूरिनेशन कर देते हैं। तो जो ये बिहेवियर प्रॉब्लम यानी कि जो Enuresis है वो टू टाइप का होता है। कुछ ऐसे बच्चे जो दिन में उनको यूरिन का पता नहीं चलता, वो बेड वेट कर देते हैं, दिन में सुसु कर देते हैं, ऐसे जो बच्चे होते हैं उन्हें हम बोलते हैं डे टाइम डायूरिनल Enuresis. और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि नाइट में वो क्या करते हैं कि सोते हुए ही बेड वेट कर देते हैं, उनको पता नहीं चलता, तो ऐसे बच्चों को हम nocturnal enuresis बोलते हैं। ये कॉमन एक बिहेवियर प्रॉब्लम है जो कि बच्चों के अंदर देखा जाता है। तो अब मैं बात करती हूँ कि कौन सी इसकी ड्रग ऑफ चॉइस क्या होती है। फ्रेंड्स, Enuresis का ड्रग ऑफ चॉइस होता है इनएप्रामाइन। इनएप्रामाइन आप टैबलेट देख पा रहे हो। तो अगर आपके बच्चे के अंदर ऐसी प्रॉब्लम है कि वो डे टाइम में यूरिनेशन कर देता है या बेड वेट कर देता है या नाइट टाइम में बेड वेट कर देता है, तो ऐसे बच्चों के अंदर ज़्यादातर देखा जाता है कि पेरेंट्स गुस्सा करते हैं, पेरेंट्स उनको मारते हैं कि मम्मी उनको मारती है कि पूरी बातें करता है, सब कुछ करता है और स्कूल भी जाता है, लेकिन इसके अंदर ये कैसी दिक्कत है, हो सकता है बच्चा जानबूझ के कर रहा हो, पर ऐसा नहीं है, ये बिहेवियर प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बच्चे में ये कंडीशन देखने को मिलती है। तो इसके लिए बच्चे को ज़्यादा टॉर्चर नहीं करना है, मारना नहीं है, उसको इस प्रॉब्लम से छुटकारा देने के लिए उसका इलाज कराएं। जैसा मैंने टैबलेट बताया इनएप्रामाइन, जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है Enuresis की, वो दवाई दें डॉक्टर के कंसर्न के ऊपर, तो बच्चा ठीक हो जाता है और ये जो बिहेवियर प्रॉब्लम है इससे छुटकारा मिल जाता है बच्चे को। तो बस ये छोटा सा नॉलेज देना था।
खासकर उन पेरेंट्स के लिए जिनके बच्चे रात में सुसु कर देते हैं और अब और माँ बाप दोनों को परेशान होना पड़ता है इसलिए। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।